Lockdown के चौथे चरण में उल्लेखित किए गए प्रतिबंधों के अलावा सभी गतिविधियों की अनुमति रहेगी। हालाँकि कंटेनमेंट जोन में केवल आवश्यक सेवाओं व गतिविधियों को ही अनुमति रहेगी। राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को अधिकार दिया गया है कि वह स्थानीय हालात के अनुसार विभिन्न जोन में अन्य गतिविधियों पर भी प्रतिबंध लगा सकते हैं। साथ ही राज्य सरकारों को सख्त निर्देश दिए गए हैं कि वह आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत जारी Lockdown के दिशा निर्देशों को किसी भी तरीके से कमज़ोर नहीं करेगी। चौथे चरण में इन पर रहेगा प्रतिबंध। सभी घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय हवाई यात्रा पर प्रतिबंध जारी रहेगा। हालाँकि घरेलू स्वास्थ्य सेवाओं के लिए घरेलू एयर एंबुलेंस और गृह मंत्रालय से अनुमति प्राप्त सुरक्षा कारणों से हवाई सेवा का इस्तेमाल किया जा सकता है। मेट्रो रेल सेवाओं पर प्रतिबंध जारी रहेगा। स्कूल, कॉलेज, शिक्षण प्रशिक्षण, कोचिंग संस्थान आदि बंद रहेंगे। ऑनलाइन और दूरस्थ शिक्षा को अनुमति रहेगी और इन्हें बढ़ावा भी दिया जाएगा। होटल, रेस्टोरेंट और अन्य आतिथ्य सेवाएँ बंद रहेंगी। उनको अनुमति होगी जिनका इस्तेमाल स्वास्थ्य, पुलिस, सरकारी अधिकारियों, स्वास्थ्य कर्मियों, दूसरे स्थानों पर फंसे लोगों और क्वारंटीन केंद्रों के तौर पर किया जा रहा है। रेस्टोरेंट को भोजन की होम डिलीवरी करने की अनुमति रहेगी। सभी cinema hall, shopping mall, gymnasium, swimming pool, मनोरंजन पार्क, थिएटर, बार, ऑडिटोरियम, सभागार और ऐसे सभी स्थान बंद रहेंगे। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और स्टेडियम को खोलने की अनुमति रहेगी, हालाँकि दर्शकों को जाने की अनुमति नहीं होगी। सभी सामाजिक, राजनीतिक, खेल संबंधी मनोरंजन, शैक्षिक, सांस्कृतिक, धार्मिक और अन्य भीड़ जमा करने वाले कार्यक्रमों पर रोक जारी रहेगी। सभी धार्मिक जनता के लिए बंद रहेंगे। धार्मिक बैठकों पर सख्त प्रतिबंध रहेगा। चौथे चरण में इन चीज़ों की रहेगी अनुमति। अंतर्राष्ट्रीय यात्रा के लिए वाहनों और बसों को अनुमति दी जाएगी। इसके लिए संबंधित राज्यों या केंद्र शासित प्रदेश की अनुमति जरूरी होगी। राज्य के अंदर परिवहन के लिए वाहनों और बसों के संचालन का निर्णय राज्य व केंद्र शासित प्रदेश खुद करेंगे। लोगों को आवागमन के लिए मानक संचालन प्रक्रियाओं एसओपी का पालन करना अनिवार्य होगा। ग्रीन, ऑरेंज और रेड जोन को लेकर ये निर्देश। ग्रीन, ऑरेंज और रेड जोन का निर्धारण राज्य और केंद्र शासित प्रदेश करेंगे। इसके लिए उन्हें केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा बताए गए मानकों का पालन करना होगा। रेड और ऑरेंज जोन में कंटेनमेंट और बफर जोन का निर्धारण जिला प्राधिकरण द्वारा दिशा निर्देशों के मुताबिक किया जाएगा। कंटेनमेंट जोन में केवल आवश्यक गतिविधियों को इजाज़त होगी। इन जोन से अंदर या बाहर लोगों का आवागमन न हो, इस पर सख्त नज़र रखी जाएगी। मेडिकल इमरजेंसी और आवश्यक सेवाओं और वस्तुओं की सप्लाई की स्थिति में ही लोगों को बाहर निकलने की अनुमति होगी। कंटेनमेंट जोन में बड़े स्तर पर कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की जाएगी, घर घर पर नज़र रखी जाएगी और आवश्यकता के मुताबिक स्वास्थ्य सेवाओं का इस्तेमाल किया जाएगा। जारी रहेगा नाइट कर्फ्यू। शाम सात बजे से सुबह सात बजे तक लोगों की आवाजाही पर सख्त प्रतिबंध रहेगा। इसे सुनिश्चित करने के लिए स्थानीय अधिकारी आवश्यकतानुसार आदेश जारी करेंगे। बुजुर्गों, बच्चों और गर्भवती महिलाओं को घर पर रहने की सलाह।
पैंसठ साल से अधिक आयु के व्यक्ति, बीमार लोगों, गर्भवतियों और 10 साल से कम आयु के बच्चों को अति आवश्यक या स्वास्थ्य कारणों के अलावा घर पर ही रहने की सलाह दी गई है। कर्मचारियों के लिए आरोग्य सेतु ऐप का इस्तेमाल अनिवार्य रहेगा। कार्यालयों को यह सुनिश्चित करना होगा कि वहां आने वाले सभी कर्मचारियों के फोन में यह ऐप इंस्टॉल हो। जिला प्राधिकरण नागरिकों को आरोग्य सेतु ऐप इंस्टॉल करने के लिए और उसका इस्तेमाल करने के लिए प्रोत्साहित करें। विशेष परिस्थितियों में आवागमन को लेकर ये निर्देश।